Hello and Welcome Friends आज की वीडियो function को ले करके है function को ले करके इससे भी पहले मैं video's बना चुका हूँ और आज की इस video को देखने के बाद function थोड़ा सा और आपका clear हो जाएगा तो चलिए आएए बात करते हैं function की तो सबसे पहले python को open कर लेता हूँ python की ideally को open कर लेता हूँ है यहां पर हम एक function बनाने वाले हैं और function बनाने के पहले जैसा क्या आप जाते हैं कि Def Keyword का यूज हम करते हैं तो यह हमने यूज कि ए Def Keyword और यहां पर एक function बना लेता हूं MyFun के नाम से MyFun यह हमारा function है और इसको Open किया फिर close किया और यहां लगा देंगे column column लगा देने के बाद से enter करके नीचे आएंगे यहां पर print करवा देंगे क्या print करवाना चाहते हैं वो चीज यहां पर दे देना है like मैं print करवाना चाहता हूँ hello this is function ठीक है तो यह हमने print करवा दिया और अब इस bracket को कर दीजे close और अब enter करके हमें आना है नीचे ठीक है तो अब आते हैं नीचे और नीचे आने के बाद यहां पर हमें इस function को हम देखे जितनी बार call करेंगे इस function को उतनी बार यह print हो जागा अब यह हमने call नहीं किया अब इस सिर्फ हमने print लिखा है और उसमें print करवा रहे हैं इसको पहले save करता हूँ ठीक है यहां पर desktop पर ही save कर लेता हूँ fun dot py dot py लगाना ज़रूरी तो यह बाद ध्यान रखिएगा और यहां से run पर जाईए click कीजिए और फिर run module यहां से run module पर click करते हैं अब देखें यहां पर कुछ भी print होगा नहीं आ रहा current क्या है कि हमने अभी call ने किया तो यहां पर आएंगे function तो हमने बनाया है लेकिन call ने किया और enter करके निचे आते यहां पर आ करके अब इस function को call करता हूँ कैसे मैं लिखता हूँ यहां my fund यही नाम था ना तो यह लिख दिया मैंने my fund अब एक बार यह हो गया call एक बार print होकर आ जाएगा hello this जो भी लिखा है hello this is function तो यह print होकर आ जाएगा ठीक है कैसे आएगा यहां से इसको run करता हूँ तो यह देख सकते हैं यहां पर hello this is function प्रिंट होकर आ रहा है अब अगर मैं इसको दुबारा call करता हूँ ठीक है तो यह देखिए यहां से मैं इसको दुबारा call करता हूँ call करके आपको दिखाता हूँ यह like my fund f.u.n ठीक है अब यह दुबारा call कर दिया मैंने function को और फिर यहां पे देखिए क्या होता है दो बार print होकर आएगा hello this is function तो function का का काम यही तो होता है कि हम किसी particular task को perform करना चाहते हैं तो उसके लिए एक बार हम piece of code लिख देते हैं और उसको कोई नाम दे देते हैं और फिर जब जब हम चाहे call करें तब तब वो function हमारा चलेगा और यही कहलाता है function तो देख सकते हैं दो बार print होगा अगर आपको तीन बार जानोता है तो यहां लिख दीजिए my fun अब यहां से इसको save कर लेता हूँ अब save कर लिए आप यहां से फिर run करता हूँ देखिए यह save कर लिए मैंने यहां से run करता हूँ यह देखिए run module पर जाके run कर यह और run करते ही देखिए तीन बार यह print हो गया अगर आप फिर run इसको call करेंगे तो यह फिर एक बार और आ जाएगा इसे ही तो देख सकते हैं एक दो तीन चार बार यह print होकर आ चुका है इसके आगे के वीडियो आगे बनाता रहूंगा अगर वीडियो पसंद आए तो उसे share करें Thank you for watching